इस नियोज इस स्पॉंसर बाइ हीरा बैंकिट हॉल, फुली एर कंडिशनर एड सेद अली चबूतरा नियर शागास होटल में आसाथ देते हैं, मुझे यखिन था, कि मेरा केस मुझे बरी करवाएंगे, जालिम वक्ती तोर के ओपर गालिब आता है, हक खाइम रहता है, हम हक वाले लोग हैं, कितनी भी साज़िशें कर ले, जालिम, लेकिन हक हमेशा गालिब आता है, और आज हक गालिब आ गया, तहरी, बराबर हक के आवाज बलंद करते रहेगी, हक के लिए अपने गरदनों को कटा देंगे, अपने जानों की खुरवानी देंगे, लेकिन हक बराबर बोलेंगे, हक को नहीं दबाया जा सकता, आप दवाखान आपका, सीन आपका, डाक्टर आपके, साज़िश आपकी, पुली साब की हर चीज बनी बनाईवी प्लान करके जो है इस तरीखे से मुझे और मेरे एक साथी रिपोर्टर सुभान साहब को भी आज से तीन साल पहले एक खतल के मुखदमे में हमको मुलविस किया गया हम जेल काट चुके लेकिन राहे हक से हमने मुह नहीं मोड़ा वो खतल हुआ हमको नहीं मालूम लेकिन हमको उसमें डाल दिया गया तीन साल पहले और अभी भी एक साज़िश की साहथ रात के वक्त घर पे पोलीस और गुंडे घर समाजी अनासिर घर पे हमला करते हैं पोलीस के साथ और उसके बाद गिरफतार करके ले जाते हैं सारा तमाश देने वालों के खिलाफ हजारों करोड रुपे रखे और जो लाशों के पैसे वसूल कर रहे थे उसी दिन मुझे अंदाजा हो गया था कि मेरी गिरफतारी होने वाली है को साधिश हो रही है आठ लाक रुपे जो सिरी सेलम के पास के एक आदमी के सोला लाक रुपे असरा अठारा सो रुपे उस दमाखाने में मिलत के वसूल किये गए मैंने आवाज उठाई वो वीडियो वाइरल हो गई उसी के साथ मुझे अंदाजा हो गया कि कोई साधिश रची जाने वाली है मुझे जेल भीजा जाने वाला है और मैं पहले ही बोल चुका था कि मुझे अधिया उनका ममनून मश्कुर हो जिन्होंने मेरी रिहाई के लिए राद दीन मेहनत की है आप वरी मच्छ थैंक्फुल तो मुहमद मुझफर उलाखन